हे एवरीवन, मैं हूं सावित्री और आप देख रहे हैं RadhaKi RasoiBysjs। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूं matar का बहुत ही नए तरीके के नाश्ते की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी को राधे राधे। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं मेरे तरीके से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे matar ka nashta बनाने के लिए सबसे पहले डो लगाएंगे। तो डो लगाने के लिए यहाँ पे 2 कप मैदा, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम नमक है और आधा चम्मच अजवाइन क्रश करके डालेंगे। 4 टेबल स्पून घी है, आप तेल से भी मोयन लगा सकते हैं। तो यहाँ पे 4 टेबल स्पून घी डाल करके अच्छी तरह से इसको मिला देंगे और इसको इसमें अच्छी तरह से मिलाएंगे ताकि घी का मोयन मैदे में अच्छी तरह से मिल जाए। जब मोयन अच्छा होगा, परफेक्ट होगा, तभी आपकी रेसिपी खस्ता बनेगी। तो यहाँ पे जैसा कि इसे मुट्ठी बांध कर देख लें, बाइंड हो रहा है तो सही है, परफेक्ट है मोयन। नहीं बाइंड हो रहा है तो थोड़ा बहुत घी और डाल सकते हैं। और यहाँ पे गुनगुना पानी लिए हुए हैं, गरम करके इसको थोड़ा-थोड़ा डाल करके थोड़ा सा मीडियम सॉफ्ट डो लगाना है, बहुत हार्ड डो नहीं लगाना है इसका। तो मीडियम सॉफ्ट डो लगाएं, 3 से 4 मिनट तक ऐसे मसलते हुए इसको अच्छी तरह से गूँथ लें ताकि जो डो है स्मूथ हो जाए। तो यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं कि डो तैयार हो चुका है। अब इसको रखेंगे ढक करके 20 मिनट के लिए रेस्ट पर। अगर 20 मिनट के लिए आप रेस्ट पर रख देंगे इसे तो म-, जो भी डो है थोड़ा सा सेट हो जाएगा। तब तक स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे पानी बॉईल होने के लिए रख दिए थे और 2 कप matar है, इसको बॉईल करेंगे। 2 से 3 मिनट में अच्छी तरह से बॉईल हो जाएगा। हाफ टी स्पून नमक है, नमक डाल देंगे तो थोड़ा सा नमक का फ्लेवर matar में भी आ जाएगा, इसलिए तो 2 से 3 मिनट में ये अच्छी तरह से बॉईल हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि matar सॉफ्ट हो गई है और ये सॉफ्ट वाली matar थी, मीठी वाली matar है, तो आप यहाँ पे यूज मीठी वाली matar का ही करें। तो जैसा कि देख सकते हैं कि अच्छी तरह से matar पक गई है। अब इसे गैस का फ्लेम यहाँ पे बंद करेंगे और इसको छान लेंगे थोड़ा सा छलनी में। तो इसको अच्छी तरह से छान लेंगे और छान कर ठंडा कर लेंगे इसको। उसके बाद ही थोड़ा सा इसको पीसना है। तो जैसा कि देख सकते हैं कि matar ठंडी हो चुकी है। मिक्सर जार में डाल करके इसको दरदरा पीस लिए हैं। बहुत ज़्यादा बारीक स्मूथ नहीं करना है, इसे दरदरा ही रखना है। अब यहाँ पर एक पैन में 2 चम्मच तेल, सरसों का तेल यूज कर रही हूँ। आप जो भी तेल खाना पसंद करते हैं वो यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा चम्मच जीरा है, जीरा के चटकने पर थोड़ा सा एक प्याज बारीक कटी हुई है। प्याज लहसुन आप खाना पसंद नहीं करते हैं तो यहाँ पे स्किप कर सकते हैं, ये टोटल ऑप्शनल है।
इसके बाद एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च है बारीक बारीक काट लिए हैं और अदरक को कद्दूकस कर लिए हैं। आप चाहें तो बारीक बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। प्याज के साथ अदरक लहसुन को भी अच्छे तरह से अदरक हरी मिर्च को भी भून लेंगे ताकि इसका भी कच्चापन दूर हो जाए। और यहाँ पे फ्रेंड्स दो चम्मच बेसन लिए हुए हैं ताकि स्टफिंग में बाइंडिंग आ जाएगी अच्छी, इसलिए लो फ्लेम पर इसको भुनेंगे बेसन को अच्छी तरह से ताकि बेसन का कच्चापन दूर हो जाए। तो बेसन को अच्छी तरह से भुनना है, अगर थोड़ा भी कच्चा रह गया बेसन तो इसका टेस्ट नाश्ते का ख़राब कर देगा, इसलिए इसको थोड़ा सा लो फ्लेम पे एक से दो मिनट अच्छी तरह से भून लें। और यहाँ पर आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर है। मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो मटर पीस कर रखे हैं उसको डाल करके थोड़ा सा इसको अच्छी तरह से मिला देंगे मसालों में। और यहाँ पे गैस का फ्लेम लो कर देंगे, नहीं तो ये तले में पकड़ने लगेगा, इसलिए तो लो फ्लेम पे इसे चार से पाँच मिनट तक अच्छी तरह से भुनाई इसकी करेंगे ताकि मसाले सारा मिल जाए। हाफ टी स्पून नमक है, नमक थोड़ा कम ही डालना है क्योंकि बॉईल करते समय भी मटर को नमक डाले थे। हाफ टी स्पून चाट मसाला है, तो चाट मसाला का फ्लेवर बहुत ही इस नाश्ते में आता है तो चाट मसाला आप ज़रूर डालें। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो यहाँ पे आधा चम्मच आमचूर पाउडर डाल सकते हैं और अच्छी तरह से इसको मिला लिए हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि स्टफिंग एकदम तैयार है, अच्छी तरह से भुनाई हो चुकी है इसकी। तो अब यहाँ पर थोड़ा सा बारीक कटी हुई धनिया डालेंगे। धनिया डाल करके अच्छी तरह से इसमें मिला देंगे और पूरी तरीके से ये तैयार है। बस धनिया पत्ती मिला करके गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और इसको ठंडा होने के लिए साइड रख देंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स पलट देंगे एक प्लेट में और इसको ठंडा होने देंगे। जैसा कि देख सकते हैं थोड़ा सा फैला देंगे तो अच्छी तरह से तीन चार मिनट में ठंडा हो जाएगा, क्योंकि ठंड का मौसम है तो बहुत जल्दी ठंडा हो जाएगा। अब यहाँ पर 20 मिनट डो भी रेस्ट कर लिया है तो इसे भी थोड़ा सा मसल लेंगे। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट तक इसे और गूँथेंगे ताकि डो जो है और स्मूथ हो जाए। अब इसके दो भाग करेंगे, इसमें से छोटी-छोटी लोई तोड़ेंगे ताकि बनाने में आसानी पड़ेगी नाश्ते को। तो यहाँ पे छः लोई बनकर तैयार होगी फ्रेंड्स। आपको जितनी ज़रूरत हो उतना नाश्ता बना सकते हैं। मैं दो कप मैदे से बनाई हूँ, आपको जितना ज़रूरत हो उस हिसाब से बना सकते हैं, लेकिन मटर वाली स्टफिंग भी उसी हिसाब से आप बढ़ा दें। तो यहाँ पर जैसा कि देख सकते हैं कि छः लोई बनकर तैयार है। अब एक एक लोई ले करके इसको बेल लेंगे अच्छी तरह से।
बिना आटा मैदा लगाए भी आसानी से बेल जाता है। अगर आप नहीं बेल पा रहे हो तो थोड़ा सा डस्ट कर सकते हैं इस पर मैदा, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं इसकी थिकनेस रोटी इतना ही रखे हैं, थोड़ा सा रोटी से ज़्यादा होगी, बाकी बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है, ना ज़्यादा मोटा रखना है। इस पर थोड़ा सा घी डाल करके अप्लाई कर दिए हैं। उसके बाद डस्ट कर देंगे मैदे से ताकि इसकी लेयर अच्छे से बनेगी नाश्ते की। तो यहाँ से थोड़ा सा टाइटली रोल करेंगे, थोड़ा सा दबाते हुए रोल करना है ताकि इसमें कोई एयर ना रहे, नहीं बाद में नाश्ता बनाने में दिक्कत होगी, इसलिए बहुत ही आसानी से ये रोल हो जाता है। और लास्ट वाले के यहाँ थोड़ा सा पानी लगाएंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएगा, फ्राई करते टाइम खुलेगा नहीं इसलिए। और थोड़ा सा साइड से इसको निकाल देंगे ताकि फिनिशिंग आ जाएगी। और यहाँ पे दो दो इंच के आकार का इसको काट लेंगे, बहुत ज़्यादा बड़ा ना बहुत ज़्यादा छोटा करना है। तो दो इंच की लंबाई में इसको काटेंगे और चार रोल सॉरी चार बनकर लोई इसमें तैयार होगी। जैसा कि आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से इसके लेयर बने हुए हैं अंदर। तो एक एक ले करके थोड़ा सा इसको दबा देंगे, हथेली की मदद से आसानी से दबा सकते हैं इसको। और फ्रेंड्स इस तरीके से नाश्ते को ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता बनता है और बहुत ही नए तरीके का ये नाश्ता है। इस तरीके से आपने कभी नहीं बनाया होगा तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है नाश्ता। तो एक एक ले करके इसको थोड़ा सा हल्के हाथ से बेलेंगे, बहुत ज़्यादा इसे दबा कर नहीं बेलना है। तो पूरी जितना बड़ी बेलते हैं बस उतना ही बड़ी रखना है और बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। जैसा कि इसको देख सकते हैं, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा। और चारों पूड़ी को ऐसे ही बेल लेंगे। और मटर वाला स्टफिंग है, इसको थोड़ा सा टिक्की के शेप में लेकर रखेंगे तो स्टफिंग करने में आसानी होगी। और साइड साइड से इसको पानी लगा देंगे, दोनों लोई पर बना करके चिपका देंगे। थोड़ा सा अगर ऊपर नीचे वाली पूरी जो बड़ी छोटी हो तो खींच करके इसको चिपका सकते हैं। जैसा कि देख सकते हैं कि आसानी से खींच कर चिपका दे रहे हैं तो चिपक जा रही है। और इस तरीके से इसको दबा देंगे अच्छी तरीके से ताकि सेट हो जाए, फ्राई करते टाइम खुलेगी नहीं। तो यहाँ पे ध्यान देना है कि बहुत अच्छे से थोड़ा सा सील करना है इसको दबा करके। आप चाहें तो इस प्रकार से भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा मैं डिज़ाइन देने वाली हूँ। तो इसको जैसे चंद्रकला गुजिया होती है उसी प्रकार से इसको बनाएंगे। तो जैसा आप देख सकते हैं कि साइड को थोड़ा सा इसको खींच करके ऊपर ले जा करके फिर नीचे टक कर देना है और एक अच्छी सी डिज़ाइन बन जाएगी। अगर आप चंद्रकला गुजिया बनाते होंगे तो आपके लिए आसानी होगी, बाकी कोई डिफ़िकल्ट नहीं है, बहुत आसानी से बन जाता है। अगर आप इस तरीके से न करना चाहें तो सिंपल भी फ्राई कर सकते हैं, टेस्ट तो वहीं रहेगा, बस थोड़ा सा लुक चेंज हो जाता है, इसे देखने में अच्छा लगता है। तो ऐसे ही जैसा कि देख सकते हैं कि एक नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है।
बहुत ही आसानी से बन जाता है फ्रेंड्स और बहुत ही झटपट, इसमें थोड़ी भी टाइम नहीं लगती है। और खाने में तो पूछिए मत, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। अच्छा, आप यहाँ पे चाहें तो मटर के जगह आलू की भी स्टफिंग कर सकते हैं। तो ऐसे ही दूसरा नाश्ता भी बना देंगे, ऐसे ही टक करते हुए। शेप आप अपने मनपसंद किसी भी डिज़ाइन में इसे बना सकते हैं, टेस्ट तो वही रहेगा। थोड़ा सा मैं थोड़ा सा नया कुछ करना चाह रही थी, इसलिए इस तरीके से आज बनाई हूँ। और दूसरा नाश्ता भी बनकर तैयार हो चुका है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो सारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। अब चल रहे हैं इसको फ्राई करने। तो फ्रेंड्स, जैसा कि देख सकते हैं नाश्ता डाल रहे हैं, बहुत हल्के हल्के बबल्स आ रहे हैं। तो बस इतना ही गर्म तेल रखना है, लो फ्लेम पे ही तेल को रखना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, नहीं तो आपके नाश्ते में बबल्स भी आ जाएंगे और ऊपर से तो सिक जाएंगे लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो इसलिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। जैसे समोसे और कचौरी तलते हैं ठीक उसी प्रकार से इसे भी फ्राई करना है। अब जब ये तैर कर ऊपर आ जाए उसके बाद ही टच करना है इसे, उससे पहले नहीं छूना है। तो सारा नाश्ता देख सकते हैं कि तैर कर ऊपर आ गया है। जब तैर कर ऊपर आ जाए उसके बाद ही इसको अलटते पलटते गोल्डन ब्राउन होने तक या क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। इसे फ्राई करने में, एक बैच को फ्राई करने में आठ से नौ मिनट का टाइम लग सकता है और गैस का फ्लेम फ्रेंड्स लो ही रहेगा, मीडियम हाई नहीं रखना है। थोड़ा सा पेशेंस के साथ इसे फ्राई करेंगे तभी आपका नाश्ता स्वादिष्ट बनेगा, खस्ता बनेगा। तो यहाँ पर एक बैच को फ्राई करने में आठ नौ मिनट का टाइम लगा था मुझे। और यहाँ पे फर्स्ट बैच बनकर तैयार है। इसे एक छलनी में निकाल लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो निकल जाएगा। तो छलनी में ही निकालें आसानी से। जैसा कि देख सकते हैं कलर कितना प्यारा आया हुआ है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सारा नाश्ता बनकर तैयार है और देखने में भी इसका कलर आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा आया हुआ है। तो इस तरीके से आप किसी भी टाइम सुबह शाम चाय के साथ बनाकर एंजॉय कर सकते हैं और बच्चों के लंच बॉक्स में भी देख दे सकते हैं फ्रेंड्स। और देख सकते हैं मेरे तोड़ने से ही कितना खस्ता बना हुआ है। तो इसके बाद आपको कौन सी रेसिपी चाहिए, मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।